बीवी छोड़ के भागा हो, उसको 45 करोड़ परिवारों की चिंता नहीं है, उसको अडानी अंबानी की चिंता है। बीवी छोड़ के भागे, दो करोड़ सालाना रोजगार देने का वादा किए, वो छोड़कर भागे, मणिपुर छोड़कर भागे, चीन जब लद्दाख में घुसा तब चीन को उन्होंने कह दिया कि जो है कोई देश के अंदर नहीं आया। तो जहाँ जहाँ जिम्मेदारी इनके कंधे पर आनी थी आई, इन्होंने वो जिम्मेदारी छोड़कर भागे। सिर्फ चुनाव की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेते हैं और चुनाव की जिम्मेदारी लेते लेते उनके कंधे हो गए हैं कमज़ोर। अब उन कंधों पर कोई चुनाव की जिम्मेदारी वो उठा नहीं पा रहे हैं। इन पांच चुनावों से पहले भी जो चुनाव थे वो सब हार चुके हैं मोदी जी। मोदी जी का काम खत्म हो चुका है। भाजपा के मुख्यमंत्री मिले हुए हैं बिचौलिए से, इसलिए एमएसपी के दाम से भी कम कीमत किसान लेने को मजबूर है, आत्महत्या करने को मजबूर है। बार बात की आप बात कर रहे हैं, संविधान के किस पन्ने पे किस धारा में लिखा हुआ है कि आ, वकील का बेटा वकील नहीं बन सकता है, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर नहीं बन सकता, नेता का बेटा नेता नहीं बन सकता है। हर बात congress और विपक्षी दलों पे लगाने के लिए है। वहीं पे उनकी पार्टी में राजनाथ सिंह का बेटा, मुंडे की बेटी, उनके यहाँ जितने नेता हैं उनके बेटा बेटी हैं, हैं तो वो रसगुल्ला है, हमारे यहाँ है तो वो गुलगुला है। ये नहीं चलेगा दोहरा मापदंड। बीवी छोड़ के भागे, दो करोड़ सालाना रोजगार देने का वादा किए, वो छोड़कर भागे, मणिपुर छोड़कर भागे, चीन जब लद्दाख में घुसा तब चीन को उन्होंने कह दिया कि जो है कोई देश के अंदर नहीं आया। तो जहाँ जहाँ जिम्मेदारी इनके कंधे पर आनी थी आई, इन्होंने वो जिम्मेदारी छोड़कर भागे। सिर्फ चुनाव की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेते हैं और चुनाव की जिम्मेदारी लेते लेते उनके कंधे हो गए हैं कमज़ोर। अब उन कंधों पर कोई चुनाव की जिम्मेदारी वो उठा नहीं पा रहे हैं। इन पांच चुनावों से पहले भी जो चुनाव थे वो सब हार चुके हैं मोदी जी। मोदी जी का काम खत्म हो चुका है। मोदी जी अगर कुछ भी अगर किए हुए हैं तो 2014 से पहले जो उन्होंने देशवासियों के साथ, देश के नागरिकों के साथ जो वादा किया था उसको उठाएं, उस पे अपना स्पष्टीकरण दें, उस पे अपनी सफाई दें, उस पे उन्होंने क्या काम किया है वो बताएं।
भाई तो रोज देते हैं, वो रोज कहते हैं अठारह घंटे काम कर रहा हूँ, जो मैंने कर दिया देश में कोई कर नहीं पाया, भारत का नाम दुनिया में हो गया, भारत का डंका बज रहा है, भाई साहब क्या चाहिए?
18 घंटे केवल कपड़े बदलते हैं। 18 घंटे कपड़े बदलने से अगर देश की तस्वीर बदल जाती, आपकी हमारी क्रय क्षमता अगर बढ़ जाती, देश की आर्थिक स्थिति सुधर जाती, तब कहा जाता कि उनके 18 काम घंटे काम करने का कोई असर है। आज आरबीआई खाली हो चुका है, आरबीआई में पैसा नहीं है। इतना जीएसटी, इतने टैक्स लादने के बावजूद अभी कहीं बाढ़ आ जाए, कहीं कोई आपदा आ जाए तो बता देते हैं कि हमारी जेब में पैसा नहीं है। रही बात डबल इंजन की सरकार की, डबल इंजन की सरकार जहाँ जहाँ है आप उठा के देख लीजिए, जहाँ जहाँ congress की सरकार है तुलनात्मक ढंग से देख लीजिए, क्या उनके अंदर क्षमता है किसी भी, जहाँ भाजपा की सरकार है और डबल इंजन की सरकार है, कोई भी भाजपा की सरकार ओल्ड पेंशन दे सकती है? क्या वो रोजगार दे सकती है?
महंगाई कम कर सकती है? न रो, रोजगार पे बात करेंगे, न महंगाई पे बात करेंगे, न ओल्ड पेंशन पे बात करेंगे। क्या पाँच सौ रुपये में सिलेंडर दे पाएंगे? क्या उनका कोई प्रदेश, उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले उन्होंने छत्तीसगढ़ की देखा देखी कह दिया कि हम यहाँ पे गोबर खरीदेंगे। क्या उत्तर प्रदेश में गोबर खरीदा जा रहा है? उत्तर प्रदेश में वादा किया गया गया था कि 25 किलो में, 25 किलो, पच्चीस रुपए में एक किलो घी दी, दिया जाएगा। चुनाव से पहले इस तरह के तमाम वादे करते हैं मोदी या भाजपा सरकार, और चुनाव बीतते ही जो है वो सारे वादे भूल जाते हैं।
जुमलेबाज हैं ये लोग।
ये, ये कहने की बात है। ये तो उन्होंने, अमित शाह ने मोदी को जुमला कहा था जब बात आई कि पंद्रह लाख सबके अकाउंट में दिया जाएंगे, तो अमित शाह ने कहा था कि चुनाव से पहले ऐसे जुमले कह दिए जाते हैं। तो ये तो उन्होंने ही स्पष्ट किया, हमें अलग से कहने की क्या ज़रूरत है।
नहीं, लेकिन मोदी जी दावा कर रहे हैं कि भाई हमने बहुत विकास किया, गांव तक पानी पहुंचा दिया, बिजली पहुंचा दी, महिलाओं का सम्मान किया। congress ने सिर्फ भ्रष्टाचार दिया था, परिवारवाद दिया था, आतंकवादी यहाँ बम फोड़ के चले जाते थे। मोदी जी के शासन में देश जितना सशक्त और मजबूत बना है इससे पहले नहीं था। तभी तो मोदी जी कहते हैं कि एक अकेला सब पे भारी।
मोदी जी ने अट्ठारह हज़ार गाँव में बिजली दी, उन्हें ये नहीं पता कि देश में पौने सात लाख गांव हैं जिसमें congress दे चुकी थी बिजली। ठीक है, मोदी जी ने बिजली के दाम गांवों में बढ़ा दिए, सिंचाई के लागत बढ़ा दी। उन्होंने जो वादा किया था कि 2022 में हम आ, किसान को आय दोगुना करेंगे, हर चीज़ के दाम दोगुने कर दिए। यूरिया, डाई, चाहे सिंचाई हो चाहे बिजली हो, हर चीज़ के दाम दोगुने कर दिए। तो किसान की आय तो आधी हो गई जो वादा था दोगुना करने का। सिलेंडर जो है वो उज्ज्वला की बात करते हैं, देश में सिलेंडर जो है 90% सिलेंडर दोबारा रिफिल नहीं हुए उज्ज्वला के तहत जो बांटे गए। अगर उनके अंदर हिम्मत है तो एक प्रदेश में जो है वो पाँच सौ रुपये में आ, सिलेंडर रिफिल करने की बात करें।
वो कहते हैं रेवड़ी नहीं देंगे ना।
वो रेवड़ी दो हज़ार रुपये अकाउंट में डालना शुरू किया कि नहीं? किसान को किसान सम्मान निधि के नाम पे उन्होंने रेवड़ी दी कि नहीं? अपने करे तो सब अच्छा अच्छा, दूसरा करे तो जो है वो देश की आर्थिक स्थिति खराब होती है। कल्याणकारी कुछ नीतियां जो होती हैं वो चुनाव के लिए नहीं, जो हमेशा दी जाए, जिससे एक परिवार, वो परिवार, उन परिवार का मतलब वो नहीं जानते हैं क्योंकि बीवी छोड़ के भागे हैं, एक परिवार की आर्थिक स्थिति बेहतर हो, वो कल्याणकारी नीति होती है। तो congress जो है ऐसा पैकेज बनाती है, जैसे मान लीजिए बारह सौ में मोदी सिलेंडर दे रहे हैं, congress पाँच सौ रुपये में दे रही है, तो सात सौ रुपये बचे ना। सात सौ रुपये में जो खाना है, खाद्य पदार्थ है, महिला खरीद सकती, घर में कुछ बादाम है, कुछ अखरोट है, ये सब खरीद के पौष्टिक आहार दे सकती है। ये बचत congress ने कराई। बिजली के दाम आधे करने की congress बात करती है। एमएसपी congress के जो शासित प्रदेश हैं वहाँ पे एमएसपी जो है गेहूँ धान के पच्चीस सौ रुपये दिए जा रहे हैं, यहाँ पे उन्नीस सौ रुपये दिए जा रहे हैं। जहाँ जहाँ भाजपा शासित प्रदेश है उन्नीस सौ रुपये दिए जा रहे हैं, उसमें भी बिचौलिया जो है वो जाता है, किसान को बारह सौ तेरह सौ रुपये में धान और गेहूं बेचने पे मजबूर करता है, जिस पे रोक नहीं है। सारे भाजपा के मुख्यमंत्री मिले हुए हैं बिचौलिए से, इसलिए एमएसपी के दाम से भी कम कीमत किसान लेने को मजबूर है, आत्महत्या करने को मजबूर है।
अरे आप कह रहे हैं मिले हुए हैं, बिचौलिया हो गया, भ्रष्टाचार हो रहा हो गया है। बीजेपी कह रही congress के समय में हर महीने भ्रष्टाचार होता था, बड़े बड़े भ्रष्टाचार, कोई छोटे मोटे नहीं। मोदी जी कह रहे हैं हमारे सरकार में एक घोटाला नहीं हुआ है, कोई हुआ हो तो बता दीजिए।
नौ सालों से मोदी सरकार है और जहां जहां डबल इंजन की सरकार है वहां डबल ताकत है। एक एक भ्रष्टाचारी जेल भेज दिया हो, जो दो चार इधर भेजे हैं दूसरी पार्टियों के, congress का तो कोई नहीं भेज पाए, दूसरी पार्टियों के भेजे हैं, चार्जशीट नहीं लगा पा रहे हैं। तो ये सब कहने के लिए तो बहुत अच्छा लगता है कि नहीं हमने भ्रष्टाचारियों को, जितने भ्रष्टाचारी जो इन्होंने आरोप लगाए, आप देखिए हेमंत बिस्वा शर्मा आरोप लगाया, अपनी पार्टी में लिया, उसको मुख्यमंत्री बना दिया। वहाँ पे मुकुल राय को लिया था पश्चिम bengal में, अपनी पार्टी में लिया है, उनको मंत्री बनाने के कगार पे पहुंचा दिया। तो भ्रष्टाचारियों को तो ये बीजेपी वॉशिंग मशीन है, अपने यहाँ ले के सरकार चलाती है। भ्रष्टाचारियों को ये जिस पे आरोप लगाती है अपने यहाँ लेती है, तो क्या वो भ्रष्टाचारी उस समय नहीं रहे?
मतलब मोदी जी ठीक, बाकी सब बुरे।
मोदी जी बुरे, बाकी देश ठीक। 140 करोड़ की आबादी है, 40-45 करोड़ परिवार हैं देश में। वो जो बीवी छोड़ के भागा हो उसको 45 करोड़ परिवारों की चिंता नहीं है, उसको अडानी अंबानी की चिंता है। वो मेहुल चौकसी नीर-, नीरव मोदी भाग गए हैं, उनको वापस लाने की चिंता नहीं है। लेकिन एक आम किसान अगर तीस हज़ार का लोन लिया होगा तो उसका खेत जो है नीलामी पे लग जाता है।
अभी आप कह रहे परिवार परिवार है, कह रहे इंडिया अलायंस बना है आपका, सब परिवारवादी लोग हैं, चाहे समाजवादी पार्टी ले लीजिए, जेडीयू ले लीजिए, उधर शिवसेना ले लीजिए, congress है ही, आम आदमी पार्टी को छोड़ दें या आपका nitish kumar को ले लीजिए, ये सब बोल रहे हैं ये सभी लोग पहले भ्रष्टाचार थे, एक दूसरे को पानी पी पी के गरियाते थे, अब पता चल गया कुछ बचा नहीं है तो अलायंस कर लिया, मोदी के खिलाफ हो गए।
ये तो मोदी जी कहते हैं ना कि सब भ्रष्टाचारी एक हो गए हैं। उसके बाद जो तेईस यहाँ पे जो अलायंस थे, 26 पार्टियाँ 27 पार्टियाँ आई, तो उन्होंने दिखाने की कोशिश की उनतालीस पार्टियाँ। उन उनतालीस पार्टियों में जिन लोगों को खड़ा किया वो भ्रष्टाचारी हैं कि नहीं, जो हमारे यहाँ से ले गए या दूसरे दलों से ले गए, जिन पे आरोप लगाया वो भ्रष्टाचारी हैं कि नहीं, इसका जवाब मोदी जी को देना चाहिए। रही बात की आ, परिवारवाद की आप बात कर रहे हैं, संविधान के किस पन्ने पे किस धारा में लिखा हुआ है कि क-, आ, वकील का बेटा वकील नहीं बन सकता है, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर नहीं बन सकता, नेता का बेटा नेता नहीं बन सकता है। वकील का बेटा वकील बन सकता है पढ़ाई करके, लेकिन नेता का बेटा नेता तभी रहेगा कि जब पाँच साल में जनता उसको चुन के मौका देगी। परिवारवाद कोई, आ, आ, संविधान विरोधी नहीं है, परिवारवाद संविधान की व्यवस्था है। योग्यता जो है वो होनी चाहिए और योग्यता सिद्ध करने के लिए लोकतंत्र में हर पाँच साल में परीक्षा देनी पड़ती है। मोदी जी भी देते हैं और परिवार को, कोई भी परिवार से हमारा बेटा होगा, मैं congress की राजनीति कर रहा हूँ, मेरा बच्चा होगा, उसको चुनाव लड़ने, आ, लड़ के आना पड़ेगा, जनता वोट देगी तभी वो बैठ सकता है। तो ये परिवारवाद, ये परिवारवाद congress और विपक्षी दलों पे लगाने के लिए है।
ठीक है, तो ये बताइए परीक्षा में पास हो रहे हैं मोदी जी फेल?
वहीं पे उनकी पार्टी में राजनाथ सिंह का बेटा, मुंडे की बेटी, उनके यहाँ जितने नेता हैं उनके बेटा बेटी हैं हैं तो वो रसगुल्ला है, हमारे यहाँ है तो वो गुलगुला है। ये नहीं चलेगा दोहरा मापदंड।